और भीड़ को कंट्रोल करने के मुद्दे पर ज़्यादा चर्चा के लिए मेरे साथ हैं मेरी सहयोगी मानसी गोपाल कृष्णन। मानसी, बहुत स्वागत है आपका स्टूडियो में।
शुक्रिया अनवर और मंथन के पचासवें एपिसोड पर आपको और पूरी टीम को मुबारकबाद।
आपको भी मुबारकबाद मानसी। हमने इस रिपोर्ट में देखा भीड़ मैनेजमेंट को लेकर के इस तरह से फॉर्मूले बनाना बहुत आसान है, लोगों को बता देना कि भाई हम एक प्रयोग करने जा रहे हैं, आप ऐसे ऐसे चलिए, वो आसान चीज़ है। लेकिन प्रैक्टिकलिटी में भीड़ मैनेजमेंट कितना पॉसिबल है?
अनवर, आपको याद होगा कि 2010 में डुइसबर्ग, जो एक जर्मन शहर है, वहाँ लव परेड का आयोजन हुआ था और आयोजकों ने अनुमान लगाया था कि ढाई लाख लोग आएंगे, लेकिन आ गए कुछ करीब दस लाख लोग, जिससे बहुत परेशानी हुई, भगदड़ मच गई, इक्कीस लोग मारे गए।
जी। जी, इसका मतलब मानसी कि आपको बहुत सी चीज़ों को ध्यान में रखना पड़ता है, टेक्निकलिटी के साथ ही अनुमान भी सही लगाना पड़ता है। मैं ये समझना चाहता हूँ कि भीड़ को मैनेज करने के लिए जो तरीक़े अपनाए जाते हैं, उन पे जो प्रयोग हुए हैं वो कितने सफल रहे हैं अब तक और कहाँ तक पहुँचा है ये मामला?
करीब 2000 साल पहले सन सत्तर में कोलोजियम, रोम में जो कोलोजियम है वो बनाया गया था और उसमें सत्तर हज़ार से ज़्यादा लोग बैठ सकते हैं और उसमें करीब छिहत्तर एग्ज़िट हैं, तो पाँच मिनट में स्टेडियम को पूरी तरह खाली किया जा सकता है।
हम्म हम्म।
लेकिन इसके अलावा सबसे ज़रूरी है कि जो जवान हैं, जो पुलिसकर्मी हैं, सुरक्षाकर्मी हैं, उनमें संपर्क बहुत अच्छा हो, बैरियर्स अच्छी तरह बनाए जाएं और कहाँ से आना है, कहीं कहाँ से जाना है, ये सब अच्छी तरह तय किया जाए।
यानी कि कम्युनिकेशन, जो सुरक्षा के जो इंतज़ाम हैं उनके कम्युनिकेशन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है।
जी हाँ।
मानसी, हमने भारत में देखा है कि आए दिन वहाँ भगदड़ हो जाती है, कभी मंदिरों में या कभी पिछले साल हमने छठ पूजा के दौरान देखा था, कभी रेलवे स्टेशन पर। भारत में इस तरह की तकनीक को लेकर के कितनी ज़रूरत है, कितना इम्पोर्टेंट है ये?
आमतौर पर हम कुंभ मेले के बारे में सुनते हैं। कुंभ मेले के बारे में फ़िल्मों में कहा जाता है कि भाई बहन एक दूसरे से बिछड़ गए और फिर पचास साल बाद मिले या पच्चीस साल बाद।
जी।
तो इस साल फरवरी में दस फरवरी को इसी तरह का भगदड़ कुंभ मेले में मचा, इलाहाबाद रेलवे स्टेशन में। अब वहाँ कुंभ मेला जहाँ हो रहा था संगम के पास और रेलवे स्टेशन के बीच कोई संपर्क नहीं था, तो आरती करके लोग रेलवे स्टेशन आए और रेलवे स्टेशन में जो कर्मी थे उन्हें नहीं पता था कि कितने लोग आ रहे हैं, तो स्टेशन पूरी तरह भर गया और भगदड़ मच गई क्योंकि लोग फिर बाहर निकलना चाह रहे थे और बहुत लोगों की मौत भी हो गई इसमें। तो इस तरह की चीज़ों को अवॉइड करना ज़रूरी हो जाता है कि आपका संपर्क अच्छा रहे।
हाँ, यानी कि कम्युनिकेशन, और अगर हम मॉडर्न गैजेट्स की बात करें कि मॉडर्न technology, वो कितना इसमें अहम रोल अदा कर सकती है?
मॉडर्न technology इसमें अहम रोल ये अदा कर सकती है कि आप ऐलान टाइम पे कर सकते हैं, आप लोगों को इंटरनेट के ज़रिए बता सकते हैं कि कहाँ जाना है, कैसे जाना है, इस तरह की चीज़ें आप कर सकते हैं। इससे काफ़ी फ़ायदा होगा अगर आप पहले ही लोगों को बता दें इंटरनेट पे कि ये हमारे फेस्टिवल का प्लान है, आप यहाँ से आएँ, पहले टिकट ख़रीद लें ताकि भीड़ को रोका जा सके। टिकट में आप टाइम बताएं कि अच्छा आपका टिकट चार बजे से वैलिड है, तो लोग उस वक्त आएंगे, आप फिर ज़्यादा अच्छी तरह ऑर्गेनाइज़ कर सकते हैं।
मानसी गोपाल कृष्णन, बहुत बहुत शुक्रिया कि आप स्टूडियो में आई, हमारे साथ चर्चा की।
शुक्रिया अनवर।